chapter 1 जब मैं ग्रामर स्कूल से बाहर था तब मैं काम पर गया था। मुझे एक स्टॉक ब्रोकरेज ऑफ़िस में कोटेशन बोर्ड बॉय की नौकरी मिल गई। मैं आंकड़ों में तेज था। स्कूल में मैंने एक में तीन साल का अरिथमेटिक किया। मैं मेंटल अरिथमेटिक में विशेष रूप से अच्छा था। कोटेशन बोर्ड बॉय के रूप में मैंने ग्राहकों के कमरे में बड़े बोर्ड पर नंबर पोस्ट किए। ग्राहकों में से एक आमतौर पर टिकर के पास बैठता था और कीमतों के बारे में बताता था। वे मेरे लिए बहुत तेज़ी से नहीं आ सके। मुझे आंकड़े हमेशा याद रहे हैं। कोई परेशानी नहीं। उस ऑफ़िस में और भी बहुत से कर्मचारी थे। बेशक मैंने अन्य साथियों से दोस्ती की, लेकिन मार्केट एक्टिव होने पर मैंने जो काम किया, वो मुझे सुबह दस बजे से दोपहर तीन बजे तक बहुत व्यस्त रखता था। मुझे बहुत बातें करने देने के लिए। मुझे इसकी परवाह नहीं है, वैसे भी। बिज़नेस आवर्स के दौरान, लेकिन बिज़ी मार्केट ने मुझे काम के बारे में सोचने से नहीं रोका। वे कोटेशन मेरे लिए शेयरों की कीमतों का रिप्रेजेंट नहीं करते थे, इतने डॉलर प्रति शेयर। वे नंबर थे, बेशक, उनका मतलब कुछ था, वे हमेशा बदलते रहते थे। मुझे परिवर्तनों में दिलचस्पी लेने के लिए बस इतना ही करना था। वे क्यों बदल गए? मुझे नहीं पता था, मुझे परवाह नहीं थी, मैंने इसके बारे में नहीं सोचा। मैंने बस देखा कि वे बदल गए। मुझे हर दिन पाँच घंटे और शनिवार को दो घंटे के बारे में बस इतना ही सोचना था कि वे हमेशा बदल रहे थे। इस तरह मैं पहली बार कीमतों के व्यवहार में दिलचस्पी लेने लगा। मेरे पास आंकड़ों के लिए बहुत अच्छी याददाश्त थी। मैं विस्तार से याद कर सकता हूँ कि कीमतों ने पिछले दिन कैसे काम किया था। उनके ऊपर या नीचे जाने से ठीक पहले। मेंटल अरिथमेटिक के लिए मेरा शौक बहुत काम आया। मैंने देखा कि एडवांसेस के साथ साथ गिरावट में स्टॉक की कीमतें कुछ आदतों को दिखाने के लिए उपयुक्त थीं। इसलिए बोलने के लिए पैरेलल मामलों का कोई अंत नहीं था और इसने मेरा मार्गदर्शन करने के लिए मिसाल कायम की। मैं केवल चौदह वर्ष का था, लेकिन जब मैंने अपने दिमाग में सैकड़ों ऑब्जर्वेशन किए तो मैंने खुद को उनकी एक्यूरेसी का परीक्षण करते हुए पाया, अन्य दिनों के साथ स्टॉक के व्यवहार की तुलना की। मुझे कीमतों में उतार चढ़ाव का अनुमान लगाने में ज़्यादा समय नहीं लगा था। मेरा एकमात्र गाइड, जैसा कि मैं कहता हूँ, उनका पिछला प्रदर्शन था। मैंने अपने दिमाग में डोप शीट ले ली। मैंने फॉर्म पर चलने के लिए स्टॉक की कीमतों की तलाश की।
मैंने उन्हें घड़ी दी थी। आप जानते हैं कि मेरा क्या मतलब है। उदाहरण के लिए, आप देख सकते हैं, जहाँ खरीदारी बिक्री से केवल एक तिहाई बेहतर है। शेयर बाजार में एक लड़ाई चल रही है और टेप आपका टेलीस्कोप है। आप दस में से सात मामलों पर इस पर निर्भर हो सकते हैं। एक और सबक जो मैंने जल्दी सीखा वो यह है कि Wall Street में कुछ भी नया नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि स्पेक्यूलेशन पहाड़ियों जितनी पुरानी है। शेयर बाजार में आज जो कुछ भी होता है वो पहले हुआ है और फिर होगा। मैं इसे कभी नहीं भूला हूँ। मुझे लगता है कि मैं वास्तव में यह याद रखने का प्रबंधन करता हूँ कि यह कब और कैसे हुआ। तथ्य यह है कि मुझे उस तरह से याद है अनुभव को भुनाने का मेरा तरीका है। मुझे अपने खेल में इतनी दिलचस्पी थी और सभी एक्टिव शेयरों में प्रोग्रेस और गिरावट का अनुमान लगाने के लिए इतना उत्सुक था कि मुझे एक छोटी सी किताब मिली। मैंने इसमें अपने ऑब्जर्वेशन रखे। यह काल्पनिक लेन देन का रिकॉर्ड नहीं था, जैसे कि इतने सारे लोग केवल लाखों डॉलर बनाने या खोने के लिए बिना सिर हिलाए या गरीब के घर में जाते हैं। यह मेरी हिट और मिस का एक प्रकार का रिकॉर्ड था, और संभावित मूवमेंट्स के निर्धारण के बाद मुझे यह वेरीफाइड करने में सबसे अधिक दिलचस्पी थी कि क्या मैंने सटीक रूप से देखा था। दूसरे शब्दों में, क्या मैं सही था? मान लीजिए कि एक एक्टिव स्टॉक में दिन के हर उतार चढ़ाव का अध्ययन करने के बाद मैं यह कंक्लूजन निकालूंगा कि यह व्यवहार कर रहा था जैसा कि उसने हमेशा आठ या दस अंक तोड़ने से पहले किया था। खैर, मैं सोमवार को स्टॉक और कीमत को कम कर दूंगा और पिछले प्रदर्शनों को याद करते हुए मैं लिखूंगा कि मंगलवार और बुधवार को इसे क्या करना चाहिए। बाद में मैं टेप से एक्चुअल ट्रांसक्रिप्शन की जांच करूंगा। इस तरह मैं पहली बार टेप के संदेश में दिलचस्पी लेने आया। उतार चढ़ाव मेरे दिमाग में पहली बार ऊपर या नीचे की गतिविधियों से जुड़े थे। बेशक, उतार चढ़ाव का एक कारण हमेशा होता है, लेकिन टेप खुद को इस बात से सरोकार नहीं रखता कि क्यों और क्यों। यह एक्सप्लेनेशन में नहीं जाता है। जब मैं चौदह वर्ष का था, तब मैंने टेप से यह नहीं पूछा था, और मैं आज चालीस वर्ष की उम्र में यह नहीं पूछता। एक फिक्स्ड स्टॉक आज क्या करता है इसका कारण दो या तीन दिन, या सप्ताह, या महीनों के लिए ज्ञात नहीं हो सकता है।
लेकिन डिकेंस क्या मायने रखता है? टेप के साथ आपका बिज़नेस अब कल नहीं है। कारण इंतज़ार कर सकता है। लेकिन आपको तुरंत कार्य करना चाहिए या छोड़ दिया जाना चाहिए। बार बार मैं ऐसा होते देखता हूँ। आपको याद होगा कि हॉलो ट्यूब दूसरे दिन तीन अंक नीचे चला गया जबकि बाकी बाज़ार में तेज़ी से बढ़ोतरी हुई। वो फैक्ट था। अगले सोमवार को आपने देखा कि डायरेक्टर्स ने डिविडेंड पास किया। यही कारण था। वे जानते थे कि वे क्या करने जा रहे हैं। और भले ही उन्होंने खुद स्टॉक नहीं बेचा हो, कम से कम उन्होंने इसे नहीं खरीदा था। कोई कारण नहीं कि इसे क्यों नहीं तोड़ना चाहिए। खैर, मैंने अपनी छोटी सी मेमोरेंडम बुक शायद छह महीने तक संभाल कर रखी थी। जिस समय मैं अपना काम कर रहा था, उस समय घर छोड़ने के बजाय, मैं अपने इच्छित आंकड़े लिख देता और परिवर्तनों का अध्ययन करता। हमेशा टेप को पढ़ने के लिए व्यवहार सीखने के दोहराव और समानता की तलाश करता। हालाँकि मुझे इसकी जानकारी नहीं थी यह उस समय। एक दिन ऑफ़िस के लड़कों में से एक वो मुझसे उम्र में बड़ा था, जहाँ मैं अपना दोपहर का भोजन कर रहा था और मुझसे चुपचाप पूछा कि क्या मेरे पास कोई पैसा है। आप क्यों जानना चाहते हैं? मैंने कहा, ठीक है, उन्होंने कहा, मेरे पास बर्लिंगटन पर एक बांका टिप है। अगर मैं किसी को मेरे साथ जाने के लिए मिल सकता हूँ तो मैं इसे खेलने जा रहा हूँ। आपका क्या मतलब है? इसे खेलें? मैंने पूछ लिया। मेरे लिए केवल वही लोग जो खेलते थे या खेल सकते थे, वे थे ग्राहक पुराने गुड़ के आटे के साथ। क्यों, इस खेल में आने में सैकड़ों, यहाँ तक हज़ारों डॉलर खर्च हुए। यह आपकी निजी गाड़ी के मालिक होने और रेशम की टोपी पहने एक कोचमैन होने जैसा था। यही मेरा मतलब है। इसे खेलें, उन्होंने कहा। आपको कितना मिला? आपको कितनी ज़रूरत है? ठीक है, मैं पाँच डॉलर लगाकर पाँच शेयरों में ट्रेड कर सकता हूँ। आप इसे कैसे खेलेंगे? मैं सभी बर्लिंगटन खरीदने जा रहा हूँ। बकेट की दुकान मुझे उस पैसे से ले जाने देगी जो मैं उसे मार्जिन के लिए देता हूँ, उन्होंने कहा। यह सर्टन रूप से बढ़ रहा है। यह पैसे लेने जैसा है। हम एक पल में अपना दोगुना कर देंगे। जमे रहो, मैंने उससे कहा, और मेरी छोटी डोप बुक निकाली। मुझे अपने पैसे को दोगुना करने में कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन उनके यह कहने में कि बर्लिंगटन ऊपर जा रहा था। अगर ऐसा था, तो मेरी नोटबुक को यह दिखाना चाहिए था। मैंने देखा, सर्टन रूप से, बर्लिंगटन, मेरे अनुमान के अनुसार, अभिनय कर रहा था जैसा कि आमतौर पर ऊपर जाने से पहले किया जाता था।
मैंने अपने जीवन में कभी कुछ खरीदा या बेचा नहीं था, और मैंने कभी भी अन्य लड़कों के साथ जुआ नहीं खेला। लेकिन मैं केवल इतना देख सकता था कि यह मेरे काम की, मेरे शौक की सटीकता का परीक्षण करने का एक शानदार मौका था। इसने मुझे तुरंत ही चौंका दिया कि अगर मेरा डोप व्यवहार में काम नहीं करता है तो इसके सिद्धांत में ऐसा कुछ भी नहीं है जो किसी को दिलचस्पी दे। इसलिए मैंने उसे वो सब दिया जो मेरे पास था, और हमारे एकत्रित संसाधनों के साथ वो पास की बकेट की दुकानों में से एक में गया और कुछ बर्लिंगटन खरीदा। दो दिन बाद हमने कैश इन किया। मैंने तीन डॉलर और बारह सेंट का लाभ कमाया। उस पहले ट्रेड के बाद मुझे बकेट की दुकानों में अपने ही हुक पर स्पेकुलेशन लगाने को मिली। मैं अपने दोपहर के भोजन के समय जाता था और इसे खरीदने या बेचने से मुझे कभी कोई फर्क नहीं पड़ता था। मैं एक सिस्टम खेल रहा था, न कि पसंदीदा स्टॉक या बैंकिंग राय। मैं केवल इसका अंकगणित जानता था। वास्तव में मेरा एक बकेट की दुकान में काम करने का आदर्श तरीका था, जहां एक ट्रेडर जो कुछ भी करता है वो उतार चढ़ाव पर दांव लगाना है क्योंकि वे टेप पर टिकर द्वारा प्रिंटेड होते हैं। ब्रोकरेज ऑफिस में अपनी नौकरी से हटने की तुलना में मुझे बकेट की दुकानों से ज़्यादा पैसा लेने में ज़्यादा समय नहीं लगा था, इसलिए मैंने अपना पद छोड़ दिया। मेरे लोगों ने ऑब्जेक्टेड की, लेकिन जब उन्होंने देखा कि मैं क्या बना रहा हूं तो वे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते। मैं केवल एक बच्चा था और ऑफिस बॉय की मजदूरी बहुत अधिक नहीं थी। मैंने अपने हुक पर अच्छा प्रदर्शन किया। मैं पंद्रह साल का था जब मेरे पास पहले हजार थे और मैंने जो कुछ भी घर ले लिया था। उसके अलावा कुछ ही महीनों में बकेट की दुकानों में बनाई गई मेरी माँ के सामने कैश रखी। मेरी माँ ने कुछ भयानक किया। वो चाहती थी कि मैं इसे टेम्पटेशन की पहुंच से दूर बचत बैंक में रख दूं। उसने कहा कि यह उससे कहीं अधिक पैसा था जितना उसने कभी सुना था कि पंद्रह साल के किसी लड़के ने कुछ भी नहीं बनाया था। उसे विश्वास ही नहीं हुआ कि यह असली पैसा है। वो इस बात को लेकर चिंतित और परेशान रहती थी। लेकिन मैंने कुछ भी नहीं सोचा सिवाय इसके कि मैं यह साबित करता रहूं कि मेरा अनुमान सही था। अपने सिर का उपयोग करके सही होने में बस इतना ही मजा है। अगर मैं सही था जब मैंने दस शेयरों के साथ अपने विश्वासों का परीक्षण किया तो मैं सौ शेयरों में कारोबार करने पर दस गुना अधिक सही होगा।
मेरे लिए अधिक मार्जिन होने का मतलब यह है कि मैं अधिक स्ट्रांग रूप से सही था। अधिक साहस? नहीं, कोई फर्क नहीं। यदि मेरे पास केवल दस डॉलर हैं और मैं इसे जोखिम में डालता हूँ, तो मैं उस समय की तुलना में बहुत बहादुर हूँ जब मैं एक मिलियन का जोखिम उठाता हूँ। अगर मेरे पास एक और मिलियन नमकीन है। वैसे भी, पंद्रह साल की उम्र में मैं शेयर बाजार से अच्छा जीवन यापन कर रहा था। मैंने छोटी बकेट की दुकानों में शुरुआत की, जहां एक क्लिप में 20 शेयरों में कारोबार करने वाले व्यक्ति पर जॉन डब्ल्यू गेट्स के भेष में या जेपी मॉर्गन के गुप्त यात्रा करने का संदेह था। उन दिनों बकेट की दुकानें शायद ही कभी अपने ग्राहकों पर लेटती थीं। उन्हें नहीं करना पड़ा। ग्राहकों को उनके पैसे से अलग करने के अन्य तरीके भी थे। भले ही उन्होंने सही अनुमान लगाया हो। बिजनेस में जबरदस्त मुनाफा हुआ। जब यह वैलिड रूप से आयोजित किया गया था तो मेरा मतलब सीधा है, जहां तक बकेट की दुकान की बात है। उतार चढ़ाव ने शू स्ट्रिंग का ख्याल रखा। एक पॉइंट के केवल तीन चौथाई के अंतर को मिटा देने के लिए अधिक प्रतिक्रिया की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा, कोई भी वेल्शर खेल में कभी वापस नहीं आ सका। कोई ट्रेड नहीं होगा। मेरे पास फॉलोइंग नहीं था। मैंने अपना धंधा अपने तक ही सीमित रखा। यह किसी भी तरह से एक व्यक्ति का बिजनेस था। यह मेरा सिर था, है ना? कीमतें या तो दोस्तों या भागीदारों की मदद के बिना, जिस तरह से मैंने उन्हें डोप आउट किया था, वैसे ही जा रहे थे, या वे दूसरी तरफ जा रहे थे। और कोई भी उन्हें मेरी काइंडनेस से रोक नहीं सकता था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मुझे अपना बिजनेस किसी और को बताने की ज़रूरत कहाँ है। मेरे पास दोस्त हैं, बिल्कुल। लेकिन मेरा बिजनेस हमेशा एक ही व्यक्ति का मामला रहा है। इसलिए मैंने हमेशा अकेला हाथ खेला है। वैसे भी, बकेट की दुकानों को पीटने के लिए मुझ पर भड़कने में देर नहीं लगी। मैं अंदर जाता और अपने मार्जिन को नीचे गिरा देता। लेकिन वे इसे हथियाने के लिए कोई कदम उठाए बिना इसे देख लेते। वे मुझे बताएंगे कि कुछ नहीं कर रहा था। यही वो समय था जब उन्होंने मुझे बॉय प्लंजर कहा। मुझे हर समय दलालों को बदलना पड़ता था। एक बकेट की दुकान से दूसरी दुकान में जाना। ऐसा हुआ कि मुझे एक काल्पनिक नाम देना पड़ा। मैं प्रकाश शुरू करूंगा, केवल पंद्रह या बीस शेयर। कभी कभी जब उन्हें शक होता, तो मैं पहले तो जानबूझकर हार जाता और फिर उन्हें सही से डांटता। बेशक थोड़ी देर बाद वे मुझे बहुत महंगा पाएंगे और वे मुझसे कहेंगे कि मैं खुद को और अपने बिजनेस को कहीं और ले जाऊं और मालिकों के डिविडेंड में इंटरफेयर न करूं।
एक बार, जब मैं जिस बड़ी चिंता के साथ महीनों से trading कर रहा था, वो मुझ पर बंद हो गई। मैंने उनसे थोड़ा और पैसा लेने का मन बना लिया। उस बकेट की दुकान की ब्रांचेस पूरे शहर में, होटल की लॉबी में और आसपास के शहरों में थीं। मैं होटल की एक ब्रांच में गया और मैनेजर से कुछ प्रश्न पूछे और अंत में trading में लग गया। लेकिन जैसे ही मैंने अपने विशेष तरीके से एक एक्टिव स्टॉक खेला, उन्हें हेड ऑफिस से संदेश मिलने लगे कि यह कौन है जो ऑपरेटिंग कर रहा था। मैनेजर ने मुझे बताया कि उन्होंने उससे क्या पूछा और मैंने उसे बताया कि मेरा नाम कैम्ब्रिज के एडवर्ड रॉबिन्सन था। उन्होंने बड़े मुखिया को खुशखबरी दी, लेकिन दूसरा छोर जानना चाहता था कि मैं कैसा दिखता हूँ। जब मैनेजर ने मुझे बताया कि मैंने उससे कहा, उसे बताओ मैं एक छोटा मोटा आदमी हूँ जिसके काले बाल और एक झाड़ीदार दाढ़ी है, लेकिन उसने इसके बजाय मेरा वर्णन किया। और फिर उसने सुना और उसका चेहरा लाल हो गया और उसने फोन काट दिया और मुझे इसे हरा देने के लिए कहा। उन्होंने तुमसे क्या कहा? मैंने उससे पोलाइटली से पूछा। उन्होंने कहा, आप बिल्कुल खाली मूर्ख। क्या हमने आपको लैरी लिविंगस्टन से कोई बिजनेस नहीं लेने के लिए नहीं कहा था? और आपने जानबूझकर उसे हमें 700 डॉलर से बाहर कर दिया। उसने यह नहीं कहा कि उन्होंने उसे और क्या कहा। मैं एक के बाद एक अन्य ब्रांचेस की कोशिश की, लेकिन वे सभी मुझे जान गए। और मेरा पैसा उनके किसी भी ऑफिस में अच्छा नहीं था। मैं कुछ क्लर्कों द्वारा दरार किए बिना कोटेशन देखने भी नहीं जा सकता था। मैं मैंने उन सभी के बीच अपनी यात्राओं को डिवाइडेड करके मुझे लंबे इंटरवल पर ट्रेड करने की कोशिश की, लेकिन यह काम नहीं किया। अंत में मेरे पास केवल एक ही बचा था और वो सभी कॉस्मोपॉलिटन स्टॉक ब्रोकरेज में सबसे बड़ा और सबसे अमीर था। कंपनी कॉस्मोपॉलिटन को ए एक का दर्जा दिया गया था और उसने बहुत बड़ा बिजनेस किया था। न्यू इंग्लैंड के हर निर्माण शहर में इसकी ब्रांचेस थीं। उन्होंने मेरा trading ठीक किया और मैंने स्टॉक खरीदा और बेचा और महीनों के लिए पैसा बनाया और खो दिया, लेकिन अंत में यह हमेशा की तरह उनके साथ हुआ। उन्होंने मेरे बिजनेस को बिल्कुल भी मना नहीं किया, जैसा कि छोटी छोटी चिंताओं में था। ओह, इसलिए नहीं कि यह स्पोर्ट्समैनशिप नहीं थी, बल्कि इसलिए कि वे जानते थे कि यह उन्हें इस खबर को प्रकाशित करने के लिए एक काली आंख देगा कि वे एक साथी का बिजनेस सिर्फ इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि वो साथी थोड़ा पैसा कमाता है।
लेकिन उन्होंने अगला और बुरा काम किया। यानी उन्होंने मुझे तीन पॉइंट का मार्जिन दिया और मुझे पहले आधे अंक, फिर एक पॉइंट और अंत में एक और डेढ़ पर प्रीमियम का भुगतान करने के लिए मजबूर किया। कुछ बाधा, वो कैसे? आसान। मान लीजिए स्टील नब्बे पर बिक रहा था और आपने इसे खरीदा। आपका टिकट सामान्य रूप से पढ़ा जाता है। बॉट टेन स्टील नब्बे माइनस एक बटा आठ पर। यदि आप एक पॉइंट मार्जिन डालते हैं तो इसका मतलब है कि यदि यह नवासी माइनस एक बटा चार टूट गया तो आप ऑटोमेटिकली रूप से मिटा दिए गए। एक बकेट की दुकान में ग्राहक को अधिक मार्जिन के लिए आयात नहीं किया जाता है या अपने ब्रोकर को जो कुछ भी मिल सकता है उसे बेचने के लिए कहने की दर्दनाक आवश्यकता के लिए मजबूर नहीं किया जाता है। लेकिन जब कॉस्मोपॉलिटन ने उस प्रीमियम पर हमला किया तो वे बेल्ट के नीचे मार रहे थे। इसका मतलब यह था कि अगर मैंने अपना टिकट बनाने के बजाय खरीदा था तो कीमत नब्बे थी। बॉट स्टील नब्बे एल आठ पर यह पड़ा। बॉट स्टील इक्यानवे माइनस एक बटा आठ पर। क्यों? वो स्टॉक मेरे द्वारा खरीदे जाने के बाद एक चौथाई अंक आगे बढ़ सकता है और अगर मैं ट्रेड बंद कर देता तो मुझे अभी भी पैसे की कमी होगी। और यह भी जोर देकर कि मैंने शुरुआत में ही तीन पॉइंट का मार्जिन रखा। उन्होंने मेरी trading क्षमता को दो तिहाई कम कर दिया। फिर भी, वो एकमात्र बकेट की दुकान थी जो मेरे बिज़नेस को बिल्कुल भी ले जाती थी। और मुझे उनकी शर्तों को स्वीकार करना पड़ा या trading छोड़ना पड़ा। बेशक मेरे उतार चढ़ाव थे, लेकिन संतुलन पर एक विजेता था। हालाँकि, महानगरीय लोग उस भयानक बाधा से संतुष्ट नहीं थे, जो उन्होंने मुझ पर की थी, जो किसी को भी मात देने के लिए पर्याप्त होनी चाहिए थी। उन्होंने मुझे डबल क्रॉस करने की कोशिश की। वे मुझे नहीं मिला। मैं अपने एक कुबड़ के कारण बच निकला। कॉस्मोपॉलिटन, जैसा कि मैंने कहा, मेरा अंतिम उपाय था। यह न्यू इंग्लैंड में सबसे अमीर बकेट की दुकान थी। और एक नियम के रूप में उन्होंने ट्रेड पर कोई सीमा नहीं रखी। मुझे लगता है कि मैं उनके पास सबसे भारी व्यक्तिगत ट्रेडर था, जो कि स्थिर हर दिन के ग्राहक थे। उनके पास एक अच्छा ऑफ़िस और सबसे बड़ा और पूर्ण उद्धरण बोर्ड था जिसे मैंने कहीं भी देखा है। यह बड़े कमरे की पूरी लंबाई के साथ साथ चलता था और हर कल्पनीय चीज़ को उद्धृत किया जाता था। मेरा मतलब है कि न्यूयॉर्क और Boston stock exchange, cotton, wheat, प्रावधान, धातु सब कुछ जो न्यूयॉर्क, शिकागो।
बोस्टन और लिवरपूल में खरीदा और बेचा गया था। आप जानते हैं कि उन्होंने बकेट की दुकानों में कैसे कारोबार किया। आपने अपना पैसा एक क्लर्क को दिया और उसे बताया कि आप क्या खरीदना या बेचना चाहते हैं। उसने टेप या कोटेशन बोर्ड को देखा और वहाँ से आखिरी कीमत ली। उन्होंने टिकट पर समय भी कम कर दिया ताकि यह लगभग एक नियमित ब्रोकर की रिपोर्ट की तरह पढ़ सके कि उन्होंने आपके लिए ऐसे स्टॉक के इतने सारे शेयर इतनी कीमत पर ऐसे समय पर खरीदे या बेचे थे और उन्हें आपसे कितना पैसा मिला। जब आप अपना ट्रेड बंद करना चाहते थे तो आप क्लर्क के पास वही या किसी अन्य के पास गए। यह दुकान पर निर्भर था और आपने उसे बताया। उसने आखिरी कीमत ली या अगर स्टॉक एक्टिव नहीं था तो वो टेप पर आने वाले अगले उद्धरण की प्रतीक्षा कर रहा था। उसने आपके टिकट पर वो कीमत और समय लिखा था। इसे ठीक किया और आपको वापस दे दिया, और फिर आप कैशियर के पास गए और जो भी कैश मांगा वह मिला। बेशक, जब बाजार आपके खिलाफ हो गया और कीमत आपके मार्जिन द्वारा निर्धारित सीमा से अधिक हो गई, तो आपका ट्रेड अपने आप बंद हो गया और आपका टिकट कागज का एक और स्क्रैप बन गया। हम्बल और बकेट की दुकानों में, जहां लोगों को कम से कम पाँच शेयरों में ट्रेड करने की अनुमति दी जाती थी, टिकट खरीदने और बेचने के लिए अलग अलग रंगों के होते थे और कभी कभी उदाहरण के लिए उबलते बैल बाजारों में, दुकानों को कड़ी चोट लगती थी क्योंकि सभी ग्राहक बैल थे और सही हुआ। फिर बकेट शॉप खरीद और बिक्री दोनों कमीशन काट लेती है और अगर आप 20 पर स्टॉक खरीदते हैं तो टिकट 20 माइनस एक बटा चार पड़ेगा। इस प्रकार आपके पास अपने पैसे के लिए एक अंक की दौड़ का केवल तीन चौथाई भाग था। लेकिन न्यू इंग्लैंड में कॉस्मोपॉलिटन बेहतरीन था। इसके हजारों पेट्रन्स थे और मुझे सच में लगता है कि मैं अकेला आदमी था जिससे वे डरते थे। न तो किलिंग प्रीमियम और न ही थ्री पॉइंट मार्जिन जो उन्होंने मुझे दिया। मेरे trading को बहुत कम कर दिया। मैं उतना ही खरीद बिक्री करता रहा, जितना उन्होंने मुझे करने दिया। मेरे पास कभी कभी पाँच हजार शेयरों की लाइन होती थी। खैर, जिस दिन जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उस दिन मेरे पास शुगर के पैंतीस सौ शेयर कम थे। मेरे पास पाँच सौ शेयरों के लिए सात बड़े गुलाबी टिकट थे। कॉस्मोपॉलिटन ने खाली जगह के साथ बड़ी पर्चियों का इस्तेमाल किया जहां वे अतिरिक्त मार्जिन लिख सकते थे। बेशक, बकेट की दुकानें कभी भी अधिक मार्जिन नहीं मांगती हैं। उनके लिए जूते की डोरी जितनी पतली होगी, उनके लिए उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि उनका लाभ आपके मिटाए जाने में है। छोटी दुकानों में यदि आप अपने ट्रेड को और आगे बढ़ाना चाहते हैं तो वे एक नया टिकट बनाते हैं।
ताकि वे आपसे खरीद कमीशन ले सकें और प्रत्येक पॉइंट की गिरावट पर आपको केवल एक अंक का तीन चौथाई रन दे सकें, क्योंकि वे बिक्री आयोग को भी ठीक वैसे ही लगा जैसे कि यह एक नया ट्रेड हो। खैर, इस दिन मुझे याद है कि मेरा मार्जिन दस हज़ार डॉलर से अधिक था। मैं केवल 20 वर्ष का था जब मैंने पहली बार दस हज़ार डॉलर कैश जमा किए। और तुम्हें मेरी माँ की बात सुननी चाहिए थी। आपने सोचा होगा कि दस हज़ार डॉलर कैश पुराने जॉन डी को छोड़कर किसी और के आसपास ले जाया गया था, और वो मुझे संतुष्ट होने और किसी रेगुलर बिजनेस में जाने के लिए कहती थी। मुझे उसे यह समझाने में कठिन समय लगा कि मैं जुआ नहीं खेल रहा था, बल्कि लगाकर पैसे कमा रहा था। लेकिन वो केवल इतना देख सकती थी कि दस हज़ार डॉलर बहुत सारा पैसा था और मैं केवल अधिक मार्जिन देख सकती थी। मैंने शुगर के अपने 3509 शेयर 105 माइनस एक बटा चार पर डाल दिए थे। कमरे में एक और साथी था, हेनरी विलियम्स, जिसके पास 2500 शेयर कम थे। मैं टिकर के पास बैठा करता था और बोर्ड बॉय के लिए कोटेशन कहता था। कीमत ने वैसा ही व्यवहार किया जैसा मैंने सोचा था। यह तुरंत कुछ पॉइंट नीचे चला गया और एक और डुबकी लगाने से पहले अपनी सांस लेने के लिए थोड़ा रुक गया। सामान्य बाजार काफी नर्म था और सब कुछ आशाजनक लग रहा था। फिर अचानक मुझे सुगर जिस तरह से झिझक कर कर रही थी, वो मुझे पसंद नहीं आया। मैं असहज महसूस करने लगा। मुझे लगा कि मुझे बाजार से बाहर निकल जाना चाहिए। फिर यह 103 पर बिका जो दिन के लिए कम था, लेकिन अधिक आत्मविश्वास महसूस करने के बजाय मुझे और अधिक अनिश्चितता महसूस हुई। मुझे पता था कि कहीं न कहीं कुछ गड़बड़ है, लेकिन मैं इसका ठीक ठीक पता नहीं लगा सका। लेकिन अगर कुछ आ रहा था और मुझे नहीं पता था कि कहाँ से है, तो मैं इसके खिलाफ अपने पहरे पर नहीं हो सकता। ऐसा होने पर बेहतर होगा कि मैं बाजार से बाहर हो जाऊं। तुम्हें पता है, मैं आंख बंद करके काम नहीं करता। मुझे पसंद नहीं है। मैंने कभी नहीं किया। एक बच्चे के रूप में भी मुझे यह जानना था कि मुझे कुछ चीजें क्यों करनी चाहिए। लेकिन इस बार मेरे पास खुद को देने का कोई निश्चित कारण नहीं था, और फिर भी मैं इतना असहज था कि मैं इसे बर्दाश्त नहीं कर सका। मैंने एक साथी को बुलाया, जिसे मैं जानता था, डेव वायमन, और उससे कहा, डेव, तुम मेरी जगह यहाँ ले लो। मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे लिए कुछ करो। शुगर की अगली कीमत बताने से पहले थोड़ा रुको, है ना?
उसने कहा कि वो करेगा, और मैं उठा और टिकट द्वारा उसे अपना स्थान दिया ताकि वो लड़के के लिए कीमतें बता सके। मैंने अपनी जेब से अपने सात शुगर के टिकट निकाले और काउंटर पर गया, जहाँ क्लर्क था जिसने आपके ट्रेडों को बंद करने पर टिकटों को मार्क किया था। लेकिन मैं वास्तव में नहीं जानता था कि मुझे बाजार से बाहर क्यों जाना चाहिए, इसलिए मैं वहीं खड़ा रहा, काउंटर के खिलाफ झुक गया। मेरे टिकट मेरे हाथ में थे ताकि क्लर्क उन्हें न देख सके। बहुत जल्द मैंने एक टेलीग्राफ उपकरण को क्लिक करने की आवाज़ सुनी और मैंने देखा कि टॉम बनहैम, क्लर्क, जल्दी से अपना सिर घुमाता है और सुनता है। तब मुझे लगा कि कुछ टेढ़ा हो रहा है, और मैंने अब और इंतजार नहीं करने का फैसला किया। तभी टिकट द्वारा डेव वायमन शुरू हुआ। सू और एक फ्लैश के रूप में झटपट मैंने क्लर्क के सामने काउंटर पर अपने टिकटों को थप्पड़ मारा और चिल्लाया, बंद शुगर। इससे पहले कि डेव ने कीमत पर कॉल करना समाप्त कर दिया था। तो फिक्स्ड रूप से अंतिम उद्धरण पर घर को मेरी शुगर बंद करनी पड़ी। दवे ने जो कॉल किया वो फिर से 103 हो गया। मेरे डोप के अनुसार शुगर को अब तक 103 पार कर जाना चाहिए था। इंजन ठीक से हिट नहीं कर रहा था। मुझे आभास हुआ कि पड़ोस में कोई जाल है। सभी घटनाओं में टेलीग्राफ उपकरण अब पागल की तरह चल रहा था और मैंने देखा कि क्लर्क टॉम बनहैम ने मेरे टिकटों को बिना चिन्हित किए छोड़ दिया था और क्लिकिंग सुन रहा था जैसे कि वो किसी चीज की प्रतीक्षा कर रहा था। तो मैं उस पर चिल्लाया, अरे टॉम, आप किस नरक में इंतजार कर रहे हैं? इन टिकटों पर कीमत 103 मार्क्ड करें। एक चाल जाओ। कमरे में सभी ने मुझे सुना और हमारी ओर देखने लगे और पूछने लगे कि क्या परेशानी है, क्योंकि आप देखते हैं, जबकि कॉस्मोपॉलिटन ने कभी लेट नहीं किया था, कोई बताने वाला नहीं था। और एक बकेट की दुकान पर एक रन एक रन की तरह शुरू हो सकता है एक तट। यदि एक ग्राहक को संदेह होता है तो दूसरे उसका अनुसरण करते हैं। तो टॉम उदास लग रहा था, लेकिन आया और मेरे टिकटों को 103 पर बंद मार्क्ड किया और उन सातों को मेरी ओर धकेल दिया। उसका चेहरा निश्चित रूप से खट्टा था। कहो, टॉम के स्थान से कैशियर के पिंजरे तक की दूरी आठ फीट से अधिक नहीं थी। लेकिन मैं अपने पैसे लेने के लिए कैशियर के पास नहीं गया था जब टिकट द्वारा डेव वायमन उत्साह से चिल्लाया, भगवान! शुगर 108, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी, इसलिए मैं बस हंसा और टॉम को फोन किया। उस समय यह काम नहीं किया। क्या यह किया, बूढ़ा लड़का?
बेशक, यह एक काम था। हेनरी विलियम्स और मेरे पास शुगर के 6000 शेयर कम थे। उस बकेट की दुकान में मेरा मार्जिन और हेनरी का था, और ऑफ़िस में कई अन्य शुगर शॉर्ट्स हो सकते थे, संभवतः आठ या दस हज़ार शेयर। मान लीजिए कि उनके पास शुगर में बीस हज़ार डॉलर थे मार्जिन। यह न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर बाज़ार को खराब करने और हमें मिटा देने के लिए दुकान का भुगतान करने के लिए पर्याप्त था। पुराने दिनों में जब भी एक बकेट की दुकान एक निश्चित स्टॉक पर बहुत सारे बैलों से भरी हुई होती थी तो इसे प्राप्त करना एक आम बात थी। कुछ दलालों ने उस विशेष स्टॉक की कीमत को इतनी दूर तक धोने के लिए सभी ग्राहकों का सफाया कर दिया जो कि लंबे समय से थे। यह शायद ही कभी कुछ सौ शेयरों पर बकेट की दुकान पर कुछ पॉइंट से अधिक खर्च होता है, और उन्होंने हज़ारों डॉलर कमाए। कॉस्मोपॉलिटन ने मुझे और हेनरी विलियम्स और अन्य शुगर शॉर्ट्स को पाने के लिए यही किया। न्यूयॉर्क में दलालों ने कीमत बढ़ाकर 108 कर दी। बेशक यह ठीक वापस गिर गया, लेकिन हेनरी और बहुत से अन्य लोगों का सफाया हो गया। जब भी कोई अनएक्सप्लेन्ड तेज गिरावट होती थी, जिसके बाद तुरंत ठीक हो जाता था, तो उन दिनों के समाचार पत्र इसे बकेट शॉप ड्राइव कहते थे। और सबसे मज़ेदार बात यह थी कि कॉस्मोपॉलिटन लोगों द्वारा मुझे डबल क्रॉस करने की कोशिश करने के 10 दिनों के बाद भी न्यूयॉर्क के एक ऑपरेटर ने उन्हें सत्तर हज़ार डॉलर से अधिक में से नहीं किया। ये आदमी, जो अपने समय में काफ़ी बाजार कारक था और न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज का सदस्य था, ने छियानवे के ब्राउन आतंक के दौरान भालू के रूप में खुद के लिए एक बड़ा नाम बनाया। वो हमेशा स्टॉक एक्सचेंज के नियमों के खिलाफ दौड़ रहा था, जिसने उसे अपने साथी सदस्यों की कीमत पर अपनी कुछ योजनाओं को पूरा करने से रोक दिया था। एक दिन उसने सोचा कि अगर वो जमीन की बकेट की दुकानों से उनकी कुछ गलत कमाई ले लेता है तो एक्सचेंज या पुलिस अधिकारियों से कोई शिकायत नहीं होगी। उदाहरण के तौर पर मैं कहता हूँ कि उसने ग्राहकों के रूप में काम करने के लिए 35 आदमियों को भेजा। वे मेन ऑफिस और बड़ी ब्रांचेस में गए। एक सर्टन दिन पर एक फिक्स्ड समय पर सभी एजेंटों ने एक सर्टन स्टॉक को उतना ही खरीदा जितना कि मैनेजर्स उन्हें देंगे। उनके पास एक सर्टन लाभ पर चुपके से जाने के निर्देश थे। बेशक उसने अपने साथियों के बीच उस स्टॉक पर बुल टिप्स वितरित करने के लिए किया था और फिर वो स्टॉक एक्सचेंज के फर्श पर गया और कीमत की बोली लगाई।
कमरे के ट्रेडर्स ने मदद की, जिन्होंने सोचा कि वो एक अच्छा खेल था। उस काम के लिए सही स्टॉक चुने। कीमत तीन या चार अंक लगाने में कोई परेशानी नहीं हुई। बकेट की दुकानों पर उनके एजेंटों ने प्री अरेंज के रूप में भुनाया। एक साथी ने मुझे बताया कि ओरिजिनेटर ने सत्तर हज़ार डॉलर का जाल साफ किया और उसके एजेंटों ने अपना खर्च बनाया और फिर इसके अलावा भुगतान किया। उन्होंने New York, Boston, Philadelphia, Chicago, Cincinnati और सेंट लुइस की बड़ी बकेट की दुकानों को पनिश्ड करते हुए पूरे देश में कई बार उस खेल को खेला। उनके पसंदीदा शेयरों में से एक वेस्टर्न यूनियन था, क्योंकि अर्ध एक्टिव स्टॉक को कुछ अंक ऊपर नीचे ले जाना इतना आसान था। उसके एजेंटों ने इसे एक सर्टन आंकड़े पर खरीदा, दो अंक के लाभ पर बेचा, कम हो गया और तीन अंक अधिक ले लिया। वैसे, मैंने दूसरे दिन पढ़ा कि वो आदमी मर गया, गरीब और अस्पष्ट। यदि वो अठारह सौ छियानवे में मर गया होता तो उसे न्यूयॉर्क के हर अखबार के पहले पेज पर कम से कम एक कॉलम मिल जाता। वैसे ही उसे पांचवीं पर दो लाइंस मिली।